ये जो हमारा पॉडकास्ट आज यहाँ पर शुरू हो रहा है, ये और जितने भी पॉडकास्ट आपने देखे हैं या सुने हैं उससे थोड़ा सा अलग है, क्योंकि ज़्यादातर पॉडकास्ट में क्या होता है, या तो वो एक इंटरव्यू फॉर्मेट होता है जहाँ पर कि एक होस्ट होता है जो किसी ना किसी का इंटरव्यू लेता है, या फिर वहाँ पर अलग अलग रैंडम टॉपिक्स के ऊपर डिस्कशन हो रही होती है। और ज़्यादा टॉपिक्स कवर करने के चक्कर में क्या होता है कि किसी भी एक टॉपिक की डेप्थ में वो लोग नहीं जा पाते हैं। इसमें डिफरेंस ये होगा कि हम एक पॉडकास्ट में सिर्फ एक ही टॉपिक पर फोकस रहेंगे, एंड जो हमारे गेस्ट होंगे या तो उनको नॉलेज होगी उस टॉपिक से रिलेटेड, या एक्सपीरियंस होगा, या एक्सपर्टीज होगी, या स्किल होगा, कुछ ना कुछ उनका बैकग्राउंड होगा उस टॉपिक से related. It's not going to be an interview, it's not going to be a lecture, it's going to be more of a discussion, जहां पर कि मैं और जो गेस्ट होंगे वो डिस्कस करेंगे उस टॉपिक के बारे में और उस टॉपिक की डेप्थ में जाएंगे। और टॉपिक ऐसा होगा जिसमें जो व्यूअर्स हैं या जो लिसनर्स हैं इस पॉडकास्ट के, उनका इंटरेस्ट होगा, यानी कि उनको कुछ बेनिफिट होगा। तो आज का जो हमारा टॉपिक है that is the psychology of self motivation, क्योंकि ये क्वेश्चन मेरे से बहुत लोग पूछते हैं कि हम खुद अंदर से मोटिवेटेड रहें, बाहर से किसी भी एक्सटर्नल motivation की या किसी की भी बातों की हमको जरूरत ना पड़े। आज मेरे साथ में है ज्योतिका जी, जिन्होंने मास्टर्स किया हुआ है साइकोलॉजी में एंड वो अभी पीएचडी परस्यू कर रही हैं। तो आज हम मिल करके इस टॉपिक की डेप्थ में चलेंगे और डीपली समझने की कोशिश करेंगे कि अगर कोई सेल्फ मोटिवेटेड रहना चाहता है किसी भी काम को करने में तो वो कैसे पॉसिबल है, यानी कि उसको मेरी इन वीडियोस को देखने की ज़रूरत ही ना पड़े motivation के लिए। हाँ, अगर वो अपनी intelligence को, अपनी अंडरस्टैंडिंग को या अपने पर्सपेक्टिव को चेंज करने के लिए या उसको बढ़ाने के लिए कोई मेरी वीडियोस देखना चाहता है, then it's good enough, but not for a temporary motivation और अ किक। उसकी उसको ज़रूरत ना पड़े, वो अंदर से इंस्पायर्ड हो जाए, वो जो करना चाहता है वो कर सके।
हम ऐसा क्या करें कि हम सेल्फ मोटिवेटेड रहे ताकि हमें एक्सटर्नल गाइडेंस की ज़रूरत ना पड़े। एक्सटर्नल गाइडेंस कहीं ना कहीं हमें ज़रूरत पड़ती है। Even me as a psychologist I would also recommend कि हाँ भाई कभी स्ट्रेस्ड आउट हूँ, बहुत ज़्यादा हूँ, तो फैमिली एंड फ्रेंड्स को कॉन्टैक्ट करूँ ताकि वो मुझे कुछ समझाएं या एक अलग पॉइंट ऑफ व्यू से मुझे एक पर्टिकुलर सिचुएशन को एक्सप्लेन करे। So even as a psychologist and all the psychologist, what we do, we help people live a better life. How? By giving them another perspective of a particular situation. हम एक सिचुएशन को अलग तरीके से सोचने का एक आइडिया देते हैं। हमारा माइंड ऑटो पायलट में जाने के लिए it's capable of taking our mind into an auto pilot mode. Auto pilot में क्या होता है? For example you are walking, आप रोज़ एक ट्रैक फॉलो कर रहे हो, आप मॉर्निंग वॉक पे जा रहे हो, आप रोज़ उसी ट्रैक पे जा रहे हो, सो पैटर्न फॉलो कर रहे हो,
एक पैटर्न फॉलो कर रहे हो, एक तरह से ब्रेन के अंदर पहले से कुछ पाथवेज बने हुए हैं एट अ न्यूरोलॉजिकल लेवल, और उसको हम फॉलो करते चले जा रहे हैं।
पाथवेज बने हुए हैं। Yes, yes, and it's a conscious effort that you put in. आप कॉन्शियसली खुद को बोलोगे सुबह उठना है, अगल, मतलब Monday blues is a common term among people जो ऑफिस जाते हैं रोज़ regularly, they are like Monday है, ओके मुझे नहीं जाना, I would, I don't want to get up.
In fact कई रिसर्चेज भी हुई हैं जहाँ पे पता लगा है कि वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा जो हार्ट अटैक आते हैं मंडे मॉर्निंग को आते हैं। तो दैट मीन्स कि उनको जाना पसंद नहीं है, वो जॉब पसंद नहीं है, वो एनवायरनमेंट पसंद नहीं है, वहाँ पे जो लोग हैं वो पसंद नहीं है, वो काम पसंद नहीं है, फिर भी वो करते चले जा रहे हैं।
नहीं है।
वो कुछ और करना चाहते हैं, या तो वो जॉब स्विच करना चाहते हैं, या वो अपना कुछ बिजनेस करना चाहते हैं, या अपना कोई पैशन फॉलो करना चाहते हैं, बट वो कर नहीं पा रहे हैं।
उसके पीछे क्या रीजन है?
क्योंकि हम बहुत ज़्यादा कंफर्ट जोन में चले जाते हैं।
And what is comfort zone?
मुझे सुबह आठ बजे उठना है, नो मैटर व्हाट, मुझे नींद जल्दी भी खुल गई बट मैं बिस्तर से आठ बजे ही उठूंगी।
Right,
क्यों? मेरा कंफर्ट जोन है। Comfort zone is what you define, what you want to define. जिन लोगों का लाइफस्टाइल है, जो सुबह उठ के वॉक पे जाते हैं, उन्होंने वो लाइफस्टाइल कंफर्टेबली उसको क्रिएट करा है कॉन्शियसली।
consciously, step by step, आराम आराम से, मतलब एकदम से क्रिएट नहीं हुआ, क्योंकि सुबह उठना जल्दी किसी को भी अच्छा नहीं लगता है।
यस, आराम, यस, किसी को भी नहीं अच्छा लगता,
In other words, our brain is kind of hard wired to follow a pattern जो ऑलरेडी एक पाथवे बना हुआ है हमारी ब्रेन के अंदर, यानी कि एक हैबिट बनी हुई है।
pattern,
तो we are kind of hard wired, we are kind of coded to follow that. उसके अंदर अगर हम चलते रहे तो कोई दिक्कत नहीं है, बट जैसे ही उसके बाहर हम निकलते हैं या उसके बाहर कुछ भी नया करते हैं या कुछ भी उसको चेंज करने की कोशिश करते हैं तो हम डर जाते हैं।
डर जाते हैं।
क्योंकि मैंने थोड़ा बारीकी से ऑब्जर्व किया अपने कुछ फ्रेंड्स को, कुछ रिलेटिव्स को, और उनसे पूछा, क्योंकि मेरे को एक क्यूरोसिटी रहती है कि समझूं कि उनकी साइकी क्या है, जिनको जो कि फॉर एग्जांपल सिगरेट के एडिक्ट हो गए हैं, उनसे पूछा कि भाई तुम छोड़ते क्यों नहीं हो, तुम्हें तो दिख रहा है पैकेट के ऊपर ऐसी ऐसी इमेजेस बनी हुई है कि इससे ये हो सकता है, वो हो सकता है, and it is very clear, they know it for sure, consciously they know and they want to leave it.
they know
लेकिन प्रॉब्लम क्या है कि इमीडिएटली जैसे ही वो छोड़ने की कोशिश करते हैं तो बॉडी के लेवल पे, यानी feelings और इमोशंस के लेवल पे, सेंसेशंस के लेवल पे कुछ ऐसा होने लग जाता है, ऐसे सिम्टम्स आने लग जाते हैं कि वो इतने हावी हो जाते हैं कि फिर इंसान उसकी तरफ चला जाता है। वो लॉन्ग टर्म में क्या होगा, क्योंकि जो positive इफेक्ट्स है उसको छोड़ने के, वो तो आएंगे एक साल बाद, दो साल बाद, जब उसका एनर्जी लेवल बढ़ेगा, उसका स्टेमिना बढ़ेगा, वो तो बाद में होगा ना। इमीडिएटली क्या हो रहा है, इमीडिएटली उसकी बॉडी के ऊपर कुछ बहुत ही ऐसे रिएक्शंस हो रहे हैं कि जिसको वो बियर नहीं कर पा रहा है, जिसकी वजह से फिर से वो वहीं पे जा रहा है। तो motivation है उसके अंदर उसको छोड़ने के लिए, लेकिन अभी जो इमीडिएटली हो रहा है बॉडी के लेवल पे और ब्रेन के लेवल पे, उसकी वजह से वो छोड़ नहीं पा रहा है। So the challenge is this. ऐसे ही जो आपने जॉब का एग्जांपल दिया कि भाई कोई मंडे को जाना नहीं चाहता है उस जॉब में, तो वो जॉब चेंज करना चाहता है या बिजनेस करना चाहता है या अपना पैशन को फॉलो करना चाहता है, बट वो नहीं कर पा रहा है। क्या वजह क्या है? क्योंकि जैसे ही छोड़ने की बारी आती है, वो रेजिग्नेशन लेटर देने की बारी आती है, तो
वो चेंज, वो चेंज को एकदम से we perceive that this is going to change, oh my God, because we are conditioned with our comfort, we are conditioned in a certain way, in an understanding, and coming out of it will take a lot of effort, and we don't want to consciously make that effort.
right, hmm, तो वही आज हमको डिस्कवर करना है या वही फाइंड आउट करना है कि इसका practical सॉल्यूशन क्या है, कि अगर कोई ये स्टेप उठाना चाहता है तो एग्जैक्टली उस वक्त क्या हो रहा होगा, जैसे ही वो छोड़ने की बारी आएगी उस जॉब को, तो ब्रेन हमारी कैसे प्रोग्राम्ड है कि वो डेंजर को पहले परसीव करेगी, रिवॉर्ड तो बहुत बाद में आएगा, रिवॉर्ड तो हमारे कॉन्शियस लेवल पे आ रहा है, बट सबकॉन्शियस लेवल पे क्या हो रहा है, at the level of feelings and emotions, danger.
क्या हो रहा है,
Danger की वजह से बॉडी के ऊपर रिएक्शंस, anxiety, stress. तो अगर उससे कोई बाहर आना चाहता है, यानी कि इस वीडियो को देखने के बाद में, इस पॉडकास्ट को सुनने के बाद में वो रिज़ाइन करना चाहता है, या फिर अपनी जॉब को स्विच करना चाहता है, या अपने बिजनेस का जो भी उसका पैशन है उसको फॉलो करना चाहता है, या ग्रो करना चाहता है, I think grow is the right word, because in comfort zone there is no growth.
ग्रो करना चाहता, yes, There is no growth,
In the same pattern, brain अगर एक ही पैटर्न में चलती चली जाए, चलती चली जाए, तो there is no growth, there is no evolution. वो बिल्कुल ऐसा है जैसे कि कोई जानवर हो गया जो जो करने के लिए बना था वही पूरी जिंदगी करता रहा और वैसे ही मर गया।
करता जा रहा है,
ह्यूमन बीइंग होने का सबसे बड़ा बेनिफिट क्या है कि we can do something, we can bring changes to this pattern, या जो हमारा जो भी ब्रेन का जो स्ट्रक्चर है उसको हम अंदर से पूरी तरह से चेंज कर सकते हैं अगर चाहें तो। अब इसमें क्या, इसका सोल्यूशन क्या है? अगर इसी एग्जाम्पल को लिया जाए कि भाई कोई अपनी जॉब को छोड़ना चाहता है और इस पॉडकास्ट को सुन रहा है, तो अब कैसे किया जाए साइकोलॉजिकली, इस चैलेंज को कैसे मीट किया जाए? क्योंकि हमारे लिए तो ये कहना बड़ा आसान है कि मैं और आप यहाँ पर बैठ करके बोल सकते हैं कि अरे इसमें क्या है, वो ये इसमें क्या बड़ी बात है, बट उसके लिए बड़ी बात है क्योंकि इमीडिएटली उसकी बॉडी पे जो रिएक्शंस हो रहे हैं वो उन्हीं को पता है एंड वो उसके ऊपर हावी हो जाते हैं।
राइट, छोड़ दो, हाँ। है, वो उनको ही पता है, उन्हीं को पता है, राइट,
पहले तो एक डेंजर जिसको उसको ओवरकम करना है, वो डेंजर क्या है कि वहां से छोड़ना, उसके बाद में जो भी बॉडी के लेवल पे प्रॉब्लम्स हो रही हैं उसको ओवरकम करना, फिर कहीं सक्सेस की बारी आएगी। और अगर स्टैट्स के अकॉर्डिंग देखा जाए तो 90% लोग जो बिजनेस शुरू करते हैं वो फेल हो जाते हैं, या 90% से ज़्यादा लोग जो सिगरेट छोड़ने की कोशिश करते हैं वो नहीं छोड़ पाते हैं।
क्योंकि वो सस्टेन नहीं, नहीं छोड़ पाते।
तो हमको ये भी पता है कि स्टैट्स उसके फेवर में नहीं है, 10% चांस है उसके सक्सेसफुल होने के, 90% चांस है कि एक्सपेरिमेंट फेल होने वाला है। अब क्या किया जाए
उस हैबिट से बाहर निकलने के लिए जैसे ही हम अपने माइंड को कहते हैं ना कि मुझे ये चीज़ छोड़नी है, सडनली हमारा डिफेंस मैकेनिज्म जो होता है वो जाग उठता है। अचानक से उसको याद आ जाता है कि मुझे तो इसको अपने thoughts से लेके उसको क्लाउड करना है बेसिकली बंदे को। सो जो हमारा डिफेंस मैकेनिज्म है वो उस कंफर्ट जोन से बाहर नहीं आने देता। एक तरह से वो ही विल टेल यू, मतलब दो आप वो गुड और बैड अपने कंधे पे बिठाओ थॉट, एक कहेगा यार ये तुम खाओगे या तुम ये सिगरेट पियोगे तो ये नुकसान करेगा, दूसरा कहेगा अरे कोई बात नहीं पी ले, फिर क्या हो रहा है, एक से कुछ थोड़ी हो रहा है। जो बंदा सोच रहा है, अब this then again it is your conscious effort that you make, आप इसकी सुनोगे या आप इसकी सुनोगे। प्लेजर सीकिंग डिफेंस मैकेनिज्म आपको रोकेगा कि नहीं, बिकॉज डिफेंस मैकेनिज्म खुद एक कंफर्ट जोन में बैठा हुआ है, उसको नहीं चाहिए कि मेरे को कोई यू नो कोई उस चीज़ से निकाले, कोई चैलेंजेस आए या कुछ कोई stress आए, तो वो डिफेंस मैकेनिज्म बहुत चालू चीज़ है।
कि कोई चैलेंजेस आए, राइट, या कोई stress आए, राइट,
It's like a monkey mind.
and it is scientifically proven also, because हमारा जो जेनेटिक कोड है that is almost 96% similar to a chimpanzee for that matter, right?
Yes, chimpanzee तो बेसिकली वो एक मंकी माइंड है जो हमें प्लेजर्स की, जैसे नॉटी होता है ना, what is, who is a monkey? Monkey क्या एक, अगर हम डिफाइन करें तो ही इज नॉटी। तो वो एकदम प्लेजर सीकिंग डिफेंस मैकेनिज्म ना आगे हमारी तरफ थ्रो करता है। फॉर एग्जाम्पल मुझे काजू कतली बहुत पसंद है, मुझे पता है मैं खाऊंगी तो मुझे शुगर हो सकती है, ये कॉन्शियसली मेरे को पता है, बट देन मैं खा ले कोई बात नहीं, एक से क्या हो रहा है, कुछ नहीं होता।
Instant gratification,
Instant gratification and it's the pleasure seeking mechanism जो हमें प्लेजर्स की तरफ खींच के लेके जाता है। बट अगर हम उस कंडीशनिंग से बाहर आएंगे तो ऑब्वियसली चेंज होगा, चेंज होगा तो बिहेवियर चेंज होगा, हैबिट चेंज होगी, और change is always a discomfort, it's an unknown territory.
right, because it's an unknown territory, right?
तो अब जैसे आपने बोला कि किसी को जॉब छोड़नी है बट वो जॉब छोड़ नहीं पा रहा है क्योंकि उसको जॉब मिल रही है, उसको पता है मंथ एंड पे मेरे सैलरी इतनी अकाउंट में अमाउंट क्रेडिट होगी, दैट इज सर्टेनिटी,
Certainty भी बोल सकते हैं, सिक्योरिटी भी बोल सकते हैं, because that is security is not a desire, it's a need, it's a human need, and even not just humans but animals also seek security,
सिक्योरिटी भी बोल सकते हैं। Yes, animals also. हाँ, अगर आपने जॉब छोड़ने के बारे में सोचा है तो वही defence mechanism, defence mechanism is all not wrong, वो कहीं ना कहीं करेक्ट भी है।
right? और बिल्कुल करेक्ट है, देखा जाए तो अगर स्टैटिस्टिकली देखा जाए तो वो 90% तो सही है ना, करेक्ट ही है ना, क्योंकि 90% पॉसिबिलिटी है कि वो अपने जॉब छोड़ करके कुछ बिजनेस करेंगे और वो फेल हो जाएंगे, क्योंकि it's world wide it's proven कि 90% बिजनेसेस फेल हो जाते हैं 3 साल के अंदर अंदर शुरू होते ही।
हाँ, रिस्क लेंगे, रिस्क लेंगे, प्रूवन,
तो वो डिफेंस मैकेनिज्म पूरी तरह से गलत भी नहीं है। फॉर एग्जाम्पल किसी अननोन पाथ पे जा रहे हैं तो ये भी तो हो सकता है ना कि हम रास्ता ही भटक जाए और उस जंगल से बाहर निकल ही ना पाए, तो वो डिफेंस मैकेनिज्म अपना काम तो सही कर रहा है, वो तो हमको प्रोटेक्ट करने के लिए काम कर रहा है।
निकल ही ना पाए,
बट द पॉइंट इज कि कई बार ऐसा भी होता है कि लॉन्ग टर्म में, जैसे सिगरेट की हमने बात करी, या ये कह लो कि उसी इंसान की जो हमने बात करी जो कि जॉब से बिल्कुल ही फ्रस्ट्रेटेड है। एक तो है माइनर प्रॉब्लम्स है, वो माइनर प्रॉब्लम्स तो जॉब में भी रहेगी, बिजनेस में भी रहेगी, वहां से छोड़ करके कहीं और जाएगा वहां भी रहेगी, उसकी वजह से वो छोड़ रहा है तो वो बेवकूफ़ है। बट अगर मेजर इश्यूज हैं कि वहां का एनवायरनमेंट ही टॉक्सिक है, या जो बॉस है वो बहुत ही ज़्यादा उसका इमोशनल या साइकोलॉजिकल टॉर्चर करता है या करती है, फिर भी वो नहीं छोड़ पा रहा है, तो ये तो उसके लिए सही नहीं है ना,
सही नहीं है। कुछ ना कुछ उसके साथ भी प्लेजर जुड़ा हुआ है, एक सर्टेनिटी जुड़ी हुई है।
राइट।
हमें एक डर है कि अगर हम नई जगह पे जाएंगे तो हमें दोबारा से वो शुरू करना पड़ेगा, क्योंकि जब आप फर्स्ट time कोई चीज़ करते हो तो आपने कुछ एफर्ट डाला हुआ है, आपने कुछ स्ट्रगल करी हुई है उस चीज़ को अचीव करने के लिए, उससे अकस्टम्ड हो चुके हो आप, एक्वेंटेड हो उस पर्टिकुलर लाइफस्टाइल से, और सडनली उस एनवायरनमेंट से
उस एनवायरनमेंट से। और ये भी हो सकता है because life is not about black and white, तो ये भी हो सकता है कि वहां पे अगर बहुत कुछ बुरा है तो कुछ अच्छा भी है, कुछ अच्छे दोस्त हैं, या एक सिक्योरिटी हो, जॉब सिक्योरिटी हो कि चलो ठीक है इमोशनली साइकोलॉजिकली टॉर्चर होता है लेकिन सैलरी time पे मिलती है यहाँ पे, तो कुछ एडवांटेज तो है ही ना।
अच्छा भी है, राइट, सैलरी, तो वो सर्टेनिटी सिक्योरिटी है।
हाँ, राइट,
तो उस सर्टेनिटी सिक्योरिटी से बचने के लिए, मतलब उस चीज़ को अपने लाइफ में सस्टेन करने के लिए हम वो टॉर्चर सहते रहते हैं।
हम्म। राइट।
तो अब जैसे अगर फैमिली मैन है, अगर एक सिंगल आदमी है फॉर एग्जाम्पल, वो कहेगा चल मैंने जॉब छोड़ी, मेरे को कौन सा बच्चे पालने हैं, इट्स ओके, मैंने एक जॉब स्विच करी, वो जॉब हॉपिंग करना शुरू हो जाते हैं, एक जॉब छोड़ी दूसरी जॉब, जहाँ जहाँ सेटिस्फैक्शन नहीं मिली they will start working on.
हम्म।
But अगर यही एक फैमिली मैन है, उसको पता है मेरे सर पे लोन है, मेरे सर पे बच्चों की जिम्मेदारी है, वो चाहकर भी वो उस चीज़ से बाहर नहीं आ पाता। क्यों? क्योंकि उसके पास एडेड रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ इतनी ज़्यादा है कि वो उस चीज़ से बाहर नहीं आ पा रहा। बट वो सर्कमस्टांशियल प्रॉब्लम्स हैं जो आपकी सर्कमस्टांसेस ने आपको बताया। But in the end see, अगर आप रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ की वजह से काम करे जा रहे हो, करे जा रहे हो, बट आपका सिस्टम कोलैप्स कर जाएगा, इट्स ऑफ नो यूज, उसका क्या फ़ायदा?
उसका क्या फ़ायदा? राइट। हम्म।
लोगों को बैठे बैठे ब्रेन हैमरेज हो जाता है या बैठे बैठे हार्ट अटैक आ जाता है। वो क्यों है? क्योंकि इंटरनली जो वो stress और वो जो लिए जा रहे हैं, लिए जा रहे हैं, just because of this circumstantial situation जिसकी वजह से वो उस चीज़ से बाहर नहीं आ पा रहे। वो जेन्युइनली प्रॉब्लम उनकी जेन्युइन है, बट वो उस चीज़ को कैसे अप्रोच उनकी क्या है, उनकी उस चीज़ को लेके साइकी क्या है कि मुझे काम करना है, काम तो सबको करना है, बट मुझे काम करना है, काम करना है, they keep on going through it, काम करना है, काम करना है, चौबीस घंटे thoughts आते रहते हैं, सेल्फ टॉक चलती रहती है, we keep on analysing our, and it is a mechanism, एक, एक बायोलॉजिकल मैकेनिज्म है हमारी बॉडी का, हमारा ब्रेन का, वो फंक्शन है, वो चलता रहेगा, माइंड नेवर स्लीप्स।
सेल्फ टॉक चलती रहती है।
अगर हमने सेल्फ टॉक की बात करी है, सबसे पहली बात खुद को मोटिवेट रखने के लिए आप सेल्फ टॉक क्या कर रहे हो? दो रास्ते हैं आपके पास। अगर एक सिचुएशन हुई, आप उसको कैसे कह रहे हो, मैं तो नहीं करूँगी, मुझसे तो होगा ही नहीं, मैं तो कर ही नहीं सकती, तो वो क्या होगा? Ultimately it will not happen.
Topic शुरू होने से पहले ही खत्म हो गया।
टॉपिक शुरू होने से पहले इट्स अ क्रॉस कि आपने अपने माइंड को पहले ही सबकॉन्शियस माइंड के ऊपर मैसेज भेज दिया कि ये तो होगा ही नहीं, तो आप करने भी जाओगे ना तो एक्स वाई जी कोई भी रीज़न होगा वो चीज़ होगी ही नहीं।
राइट।
बट अगर आप कॉन्शियसली एफर्ट डाल के अपनी अप, क्योंकि बिकॉज हम पहले नेगेटिव सोचते हैं ना, तो हमें नेगेटिव से positive लाना पड़ता है। It's a conscious effort, I am repeating, it's a conscious effort that we put in in a thought to make a negative situation into a positive situation. अगर मैं खुद को ये बोलूँ कि मुझे ये करना है, मुझसे हो जाएगा, positive एफर्मेशंस, पॉजिटिवली आप अपने आप को एफर्म कर रहे हो कि हाँ I will be able to do it, no matter the circumstances, मुझे ये करना है, मैं कर लूँगी। डजेंट मैटर कि आपके आसपास वाले आपको क्या बोल रहे हैं, बट अगर आपके माइंड में ये चीज़ है, क्योंकि आप सेल्फ टॉक, एक positive सेल्फ सेल्फ टॉक रख रहे हो।
आप कह रहे हैं positive सेल्फ टॉक, बट उसका एक प्लस पॉइंट है तो एक बहुत बड़ा माइनस पॉइंट भी है। वो इंसान जो कि जॉब कर रहा है, उसके ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं, उसकी वाइफ है, उसके बच्चे हैं, और वो अपने आप को बोल रहा है कि मैं तो सक्सेसफुल हो जाऊंगा बिजनेस में। उसका ना तो कोई बिजनेस बैकग्राउंड है, ना कोई एक्सपीरियंस है, ना कोई क्वालिफिकेशन है, उसको ए बी सी डी भी नहीं पता है बिजनेस की। तो एक तरह से एक नया डोमेन हो गया जिसके लिए उसको पहले कुछ time तो सीखना ही पड़ेगा। मान लो एक दो साल तीन साल तो सीखना पड़ेगा कि बिजनेस कहते किसे हैं। जैसे कोई भी नई स्किल होती है उसको एक्वायर करने में time लगता है, और हो सकता है उसके पास में जो सेविंग्स है वो इतनी है कि वो हार्डली एक दो साल सर्वाइव कर पाए। तो वो इस positive सेल्फ टॉक वाली बात को सुन करके, क्योंकि there are lot of people world wide जो कि ये इसको अपने बेनिफिट के लिए प्रोपोगेट कर रहे हैं या फिर सेल कर रहे हैं, आप ये भी कह सकते हो इस आइडिया को सेल कर रहे हैं।
करते हैं, राइट।
ये जो पूरी की पूरी positive thinking के ऊपर एक इंडस्ट्री है कि भाई positive सोचो, positive सोचो। मैं कभी भी, हाँ, मैं कभी भी अपने सेशंस में इस पे इतना फोकस नहीं करता, ना positive पे ना नेगेटिव पे।
ऐसे नहीं होगा,
उसके पीछे एक रीज़न है कि अगर उस इंसान ने बहुत ज़्यादा अपने आप को positive बोल करके I will become a millionaire और a billionaire within the next one और टू ईयर्स, और पता लगा जैसे ही वो रियलिटी में गया कि जो था उसके हाथ में सेविंग्स वो भी खत्म हो गई, वो जॉब भी हाथ से गई, अब बच्चों की ना तो फीस देने के लिए उसके पास में पैसे हैं, ना घर का खर्चा चलाने के लिए पैसे हैं, ना घर का रेंट देने के लिए पैसे हैं, जो लोन है सर पे वो इंस्टॉलमेंट भरने के भी पैसे नहीं है।
it's not possible. हाँ,
और ये कोई थ्योरेटिकल बातें नहीं है, ये रियल है, राइट?
practical, यस practical है।
क्योंकि अगर हम बुक्स पढ़ते हैं बहुत सारी तो वहां पे थ्योरेटिकल बातें होती है कि ऐसा कर लो, वैसा कर लो, ये कर लो, वो कर लो। तो अब प्रॉब्लम ये है कि even according to me, maybe we can have a different opinion on that, like मेरे हिसाब से ये जो positive सेल्फ टॉक है वो काम नहीं आने वाली है इस सिचुएशन में। तो अब क्या किया जाए?
Positive सेल्फ टॉक का मतलब ये नहीं कि आप सेल्फ ग्लोरिफिकेशन में चले जाओ, खुद को इतना बड़ा बना दो कि मैं तो ये कर लूँगा, मैं तो, no, it's baby steps, it's about taking baby steps. आप धीरे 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 धीरे, आप अभी सोच रहे हो कि मैंने ये जॉब छोड़नी है, टेक अ बेबी स्टेप, मुझे ये जॉब छोड़नी है, मुझे ये क्यों जॉब छोड़नी है, then again another step, step by step positive self talk होनी चाहिए, रादर देन मैं ये कर लूँगा, मैं वो, हवाई के लिए Rome wasn't built in a day, it took time, धीरे धीरे ईट बाय ईट वो बिल्ट हुआ।
Right,
So that is how self talk should be built.
that's a very valid point. So what you are saying is कि positive सेल्फ टॉक अपने आप में किसी काम की नहीं है अगर वो हवा में है। It must be based upon reality, कि, कि हमको क्लियर होना चाहिए कि एग्जैक्टली हम क्या करने वाले हैं, कैसे करने वाले हैं, क्यों करने वाले हैं, और उसका ये भी कि अगर वो नहीं हुआ तो मेरा बैकअप प्लान क्या है,
हवा में है, it it has to has a base. हाँ, बैकअप प्लान क्या, एंड फिर अगर वो नहीं हुआ तो हम फेलियर को कैसे अपनी लाइफ में वे कर रहे हैं, कैसे हैंडल करेंगे।
कैसे हैंडल करेंगे, या फिर ऐसा तो नहीं है कि मैं बिल्कुल ही खत्म हो जाऊंगा उस फेलियर की वजह से।
हाँ, तो एक आपको एक बैकअप, एक बेस रखना पड़ेगा कि अगर मेरे पास मेरे पास बजट है एक लाख का, तो मैं at least ten twenty thousand thirty thousand अपने पास एक बैक में रखूँगी, ताकि मुझे पता है कि अगर ये नुकसान भी हुआ तो हाउ एक्सेप्टिंग और how I can accept the failure.
राइट, हाँ, या हम इसका उल्टा भी कर सकते हैं कि टेन ट्वेंटी थाउजेंड रखने की बजाय टेन ट्वेंटी थाउजेंड लगाऊंगी बिजनेस में और बाकी का रखूंगी, कि उसी को हम बेबी स्टेप बोलेंगे ना।
खर्चे उतना रखूंगी। सो, हाँ, बेबी स्टेप।
हाँ, कि करना ही है तो मैं छोटे लेवल से करूंगी, बहुत ही छोटे लेवल से, जहां पे अगर मैं फेल हो भी गया या हो भी गई तब भी एक्चुअल में मेरी लाइफ के ऊपर कोई फर्क ना पड़े या मेरी फैमिली पे या मेरे बच्चों पे कोई फर्क ना पड़े।
सो छोटे लेवल से स्टार्ट करो, धीरे धीरे। हाँ, इन्वेस्टमेंट कितनी है, राइट, इन्वेस्टमेंट कितनी है, आप इन्वेस्ट कितना कर रहे हो। जैसे एक ब्लूप्रिंट बनाते हैं ना, हम एक बिल्डिंग है, हमने एक बिल्डिंग कंस्ट्रक्ट करी है तो हमने पहले उसका एक ब्लूप्रिंट बनाया।
राइट,
तो वैसे ही हमारी लाइफ में जो भी प्लान्स हम करना चाहते हैं, जो भी अचीव करना चाहते हैं, उसका पहले एक ब्लूप्रिंट होना चाहिए। एंड सेल्फ ग्लोरीफाइड नहीं होना चाहिए कि हवाई के लिए जो बनाते हैं लोग बैठ के, मैं बैठा हूँ और वो जैसे कहते हैं ना कि बैठे रहो, positive सोचते रहो, ये चीज़ आएगी, ऐसे थोड़ी आएगी।
ऐसे नहीं आती।
You will have to get up, you will have to make an effort.
but बहुत सारे लोग ये मानते हैं क्योंकि ये मानना उनके लिए कन्वीनियंट है, उनको कुछ करना नहीं पड़ेगा ना।
कन्वीनियंट है, तो कन्वीनियंस, यस।
उनको है कि बस बैठे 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 सोचते रहो, ये मेरे साथ में ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, ये गाड़ी आ जाएगी, ये घर हो जाएगा, ये हो जाएगा और वो आ जाएगा।
<laughs> जाप जाप कर रहे हो, मेरे पास गाड़ियाँ है, मेरे पास गाड़ियाँ है, मेरे पास, नो नो, yes yes,
मोस्ट पीपल थिंक, हाँ, इमेजिन कर रहे हैं, ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं। Lot of people think in that way, क्योंकि इस तरीके से बहुत सारी बुक्स हैं, बहुत सारी ऐसी वीडियोस हैं जहां पर लोग इसी तरीके से बात करते हैं कि तुम्हें और कुछ करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि यही लोग सुनना चाहते हैं।
बात करते नहीं, बैठे रहो। And I read that book when I was in my teenage, but I took that lesson.
हाँ,
मैंने कहा ठीक है, लॉ ऑफ अट्रैक्शन काम करता है तो लॉ ऑफ अट्रैक्शन को भी तो कुछ मटेरियल दो।
राइट।
मुझे फॉर एग्जांपल एक फ़ोन खरीदना है, मुझे पता है कि मेरा ये फ़ोन का बजट साठ हज़ार है, फ़ोन मिल जाए, फ़ोन मिल जाए, फ़ोन मिल जाए। People will call me stupid, are you stupid, are you what, you are not earning. तो बैठे बैठे थोड़ी हवा में भगवान प्रकट होंगे।
या मान लो फोन आ भी गया, अगर आप पूरे दिन यही सोचते रहे, इसको दूसरे तरीके से देखते हैं कि चलो फोन आ जाएगा, इट विल वर्क, वो कैसे काम करेगा, आप बैठे बैठे सोचते रहे फोन मिल जाए, फोन मिल जाए, फोन मिल जाए, आपकी सैलरी है मान लेते हैं पंद्रह बीस हज़ार रुपये, वो फोन आ भी जाएगा इंस्टॉलमेंट पे।
तो <laughs>
देर आर फाइनेंस कंपनी जो आपको दे देगी फोन। अरे भैया किस्त कहाँ से भरोगे, फोन तो आ गया, लेकिन जो लोन आया उस लोन को कैसे चुकाओगे?
किश्त कहाँ से भरोगे? तो वही, हाँ, कैसे चुकाओगे?
और ऐसे फोन आया तो आप कहोगे देखो मैंने सोचा मेरे पास फोन आ गया, ऐसे गाड़ी भी आ जाएगी कहीं ना कहीं से, अब क्या करोगे, आप तो फंसते चले जा रहे हो।
फोन आ गया। नो, बेबी steps, baby steps.
राइट।
आपने अगर एक शॉर्ट टर्म गोल बनाना बहुत ज़रूरी है। मैं लोगों को बोलती हूँ जो मुझसे पूछते हैं कि how can we switch our thoughts और कैसे मैं हम वो चीज़ अचीव करें, मैं यही बोलती हूँ take baby steps and make short term goals.
और एक बात बताइए ना कि जो इंसान सही डायरेक्शन में एक्शन ले रहा है, यानी कि जो अपनी कैपेबिलिटी को बढ़ा रहा है, जिस भी फील्ड में वो है उस फील्ड में, तो उसको कुछ मांगने की ज़रूरत ही क्या है?
ज़रूरत ही नहीं है।
उसके पास पे तो जो चाहिए उससे ज़्यादा ही होगा ना।
और उसमें वो पेशेंस होगी, वो एक लेवल ऑफ अंडरस्टैंडिंग होगी कि मैं, मेरा ये पैशन है, ठीक है अभी सक्सेस नहीं आ रही है, एकदम से नहीं आएगी, Rome wasn't built in a day, एकदम से तो सक्सेसफुल नहीं हो गई थी, एकदम से आप एक बिल्डिंग, आपने सोचा है कि मेरे को ये बिल्डिंग बनानी है, तो सबसे पहले आप फाउंडेशन उसकी रखते हो, आप उसकी नींव रखते हो, ब्लूप्रिंट बनाते हो, फिर उसकी नींव रखते हो, फिर ईंट बाय ईंट, फ्लोर बाय फ्लोर आप उसको कंस्ट्रक्ट करते हो, फिर फ्लोर के बाद उसको फर्निश करते हो, फिर धीरे धीरे उसको पॉलिश करते हो।
हाँ, राइट। सबसे पहले ब्लूप्रिंट बनाते हैं। हम्म, राइट, राइट, हाँ,
दैट इज़ आवर सिस्टम.
हाँ,
ऐसे ही हमें अपने आप को भी करना चाहिए, धीरे धीरे ब्लूप्रिंट बनाओ। अगर आपने जॉब छोड़नी है तो पहले सोचो कि प्रोज एंड कॉन्स क्या है। मैंने जॉब छोड़नी है, एक गोल सेट करो कि इतने time तक मैं इतना पैसा कमा लूँगी और इतने time तक मुझे इतना पैसा चाहिए। उतना time तक तो कंटिन्यू करो जॉब को और हंड्रेड परसेंट दो अपना, बिकॉज अगर आप फ्यूचर का सोच के प्रेजेंट में अपना हंड्रेड परसेंट नहीं दे रहे हो तो ना फ्यूचर का कोई फ़ायदा है ना प्रेजेंट का कोई फ़ायदा है। दोनों में आप you know you will be juggling, वो दो नाव में सवार होने वाली बात हो जाएगी। एक बैक इन द माइंड आप अपना प्लान चालू रखो कि हाँ मुझे ये चीज़ अचीव करनी है, बट साथ में उस चीज़ को शॉर्ट टर्म गोल बना के अपनी प्रेजेंट जॉब में उतना पैसा इकट्ठा करो और उसमें भी आप seekho, लोगों को seekho, लोगों को देखो। एक अगर आप किसी के अंडर जॉब कर रहे हो तो उस बंदे ने भी उस पर्टिकुलर फर्म को खोलने के लिए बहुत सारे एफर्ट लगाया होगा, उसने भी वो रिस्क लिया होगा दस साल पहले, पाँच साल पहले। जो इस्टेब्लिश्ड फर्म्स हैं, कोई भी एक्स वाई जी, डेल है, अमेजॉन, एनीथिंग, उन्होंने भी स्टार्ट करने से पहले कुछ एफर्ट करा होगा, कुछ हार्डवर्क करा होगा, एक ब्लूप्रिंट बनाया होगा जो दस बीस साल तक उनको लगा कि हाँ एक सॉलिड कंपनी है। चलो हो सकता है उन्होंने इतना ज़्यादा नहीं सोचा होगा कि इतना हम फ्लरिश कर जाएंगे, but they took baby steps.
ये जो आप बेबी स्टेप्स की बात कर रहे हैं ना, इनफैक्ट इसके पीछे बहुत सारी साइंटिफिक studies भी हैं, बहुत सारी रिसर्चेस भी हैं जो ये कहती है कि हमारा ये जो पूरा का पूरा जो कंडीशनिंग है ब्रेन की, यानी कि जैसे ही हम कुछ नया करने की कोशिश करते हैं और एक सेल्फ डिफेंस मैकेनिज्म है वो एक्टिवेट हो जाता है, अगर उससे आपको बचना है तो you have got just five seconds. आपने भी कहीं ना कहीं पढ़ा होगा इसके बारे में, right?
Yes yes
One two three four five. अगर उस पाँच सेकंड के अंदर अंदर आप कोई एक्शन ले लो तो आप बच सकते हो, नहीं तो वो इतना हावी हो जाएगा आपके ऊपर कि आप नहीं कर पाओगे।
five रिएक्शन नहीं दिया तो हाँ कि आप नहीं करो, राइट,
यानी उस वक्त हमको कोई बेबी स्टेप लेना है, कोई एक्शन लेना है जिससे कि उसको हम ओवर रूल कर सके।
बेबी स्टेप लेना है, यस,
एक तरीके से वो जो हमारी कोडिंग हुई पड़ी है ब्रेन के अंदर, उस कोडिंग को या उस कंडीशनिंग को हम चेंज करने की तरफ पहला स्टेप उठा सकें।
हाँ, कंडीशनिंग है जो, राइट,
स्टेप्स डिफाइन करते हैं कि स्टेप वन क्या होना चाहिए, step two, step three, step four, जिसको कोई भी जो भी अभी हमको देख रहा है या सुन रहा है वो उसको फॉलो करे और अपनी किसी भी हैबिट को वो चेंज कर पाए और उसके लिए वो सेल्फ मोटिवेट हो पाए।
हम्म,
यानी कि इन स्टेप्स को अगर वो आराम से ठंडे दिमाग से फॉलो करता है या करती है तो उसको और कुछ करने की जरूरत ना पड़े। तो सबसे पहला जो स्टेप है, जो आप ही की बात से मैं एक आइडिया लगा पा रहा हूं, वो सबसे पहला स्टेप ये है अ बिलीफ सिस्टम कि मैं कर सकता हूं, आई कैन डू इट.
अंडरस्टैंडिंग कर सकता हूँ,
क्योंकि अगर बिलीफ सिस्टम किसी का ऐसा है कि मैं नहीं कर सकता, मान लो because of the family background या कंडीशनिंग या घर में जो भी पेरेंट्स की बातें सुनी है या जो भी देखा है, उसकी वजह से अगर किसी का बिलीफ सिस्टम ऐसा है कि मैं तो कर ही नहीं सकता या मैं कर ही नहीं पाऊंगा, तो बात ही वहीं पे खत्म हो जाती है। तो पहले तो अपने बिलीफ सिस्टम को चेंज करना पड़ेगा, यानी कि वहां पर क्या होना चाहिए कि एटलीस्ट उस इंसान के अंदर इतना आने लग जाए कि मैं कर सकता हूं या मैं कर सकती हूं।
कर सकता हूँ,
अगर मैं एक छोटे से लेवल से बिजनेस करता हूं तो वो हो सकता है, क्योंकि हो सकता है हमारी इस कॉन्वर्सेशन से एकदम से लोगों के माइंड में क्या आएगा because of the pre conditioning कि आपने कहा कि अच्छा एक लाख रुपए ना लगा करके दस बीस हजार से बिजनेस शुरू हो जाए, तो दस बीस हजार से कौन सा बिजनेस शुरू होता है, उससे तो हो ही नहीं सकता। तो टॉपिक क्लोज।
हाँ,
पहले तो माइंड में ये होना चाहिए कि हो सकता है, पास्ट में बहुत लोगों ने किया है,
हमें कुछ लर्न करने के लिए पहला अनलर्न करना पड़ेगा। It is very important.
राइट
अगर हम उस चीज़ को अनलर्न नहीं करेंगे तो हमारे मन में प्री कंसीव्ड नोशंस रहेंगे।
बट अनलर्न कैसे करेंगे?
अनलर्न करने के लिए खुद को ओपन रखना पड़ेगा पहले कि आपके पास एक न्यू सेट ऑफ इंफॉर्मेशन आई है, न्यू सेट ऑफ बिलीफ।
राइट
जैसे आपने बिलीफ सिस्टम की बात करी, अब अगर एक बिलीफ सिस्टम को हम चेंज करने की कोशिश करें तो बहुत सारे कॉन्फ्लिक्ट्स आएंगे।
एग्जिस्टिंग बिलीफ सिस्टम्स हैं, वहां पर एक क्लैश हो जाएगा।
एग्जिस्टिंग जो बिलीफ सिस्टम है वहाँ पे वो कॉन्फ्लिक्ट्स, तो हमारे मन में वो अंडरस्टैंडिंग, कंटेक्स्ट की अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए कि हम उस बिलीफ सिस्टम को चेंज करना चाह रहे हैं, तो यानी बहुत सारे कॉन्फ्लिक्ट्स आएंगे।
राइट हम्म
तो ये अंडरस्टैंडिंग कि कॉन्फ्लिक्ट्स आएंगे बट हमें इस पर्टिकुलर बिलीफ सिस्टम को आगे लेके जाना है।
हम्म मतलब बेसिकली अगर इसकी स्टार्टिंग पॉइंट देखा जाए तो वो स्टार्टिंग पॉइंट ये नहीं है कि एकदम से ओवरनाइट हमारी बातें सुनी या मेरी या किसी की भी बातें सुनी या कोई बुक पढ़ा और एक नया बिलीफ सिस्टम बन गया। इसका सबसे पहला स्टेप है लड़ाई।
लड़ाई खुद से, खुद से लड़ाई करनी पड़ेगी, खुद से खुद की लड़ाई करनी पड़ेगी।
राइट खुद से खुद की लड़ाई होगी, क्योंकि हमारे अंदर ही दो सेल्फ है ना, एक एग्जिस्टिंग सेल्फ है, एक हमारा न्यू इमेजिनरी सेल्फ है जो हम क्रिएट करना चाहते हैं, तो उन दोनों की आपस में लड़ाई होगी
हाँ, और एक नया यस चाहते हैं, उन वो दोनों भिड़ेंगे और हर स्टेप पे एक दूसरे के साथ भिड़ते ही रहे,
और वो भिड़ते ही बॉडी के लेवल पे, not just at a psychological level but at a psychosomatic level, यानी कि बॉडी के लेवल पे, feelings के लेवल पे, इमोशंस के लेवल पे, सेंसेशंस के लेवल पे प्रॉब्लम्स होंगी।
बड़ा से बहुत बड़ा ही कॉन्फ्लिक्ट आएगा, प्रॉब्लम्स होंगी, एंशियस होंगे हम।
तो एक पर्सन को तैयार होना है उस anxiety को फेस करने के लिए,
हाँ, हमारा एक वो एड्रेनल एड्रेनल रश हो जाएगा एक बॉडी में ना, एकदम से गूज बम्स आ जाएंगे, एनीथिंग, बिकॉज क्योंकि बॉडी कुछ भी हो जाएगा, कुछ भी, हाँ, but then we have to observe those changes,
या कॉर्टिसोल रिलीज हो जाएगा, राइट, कुछ भी हो जाएगा, ब्रीदिंग चेंजेस हो जाएंगे। हम्म। Observe करने से भी पहले हमको पता होना चाहिए कि ऐसे चेंजेस होंगे, और वो अंडरस्टैंडिंग आएगी ऐसे सेशन से जो अभी हम डिस्कशन कर रहे हैं।
understanding, yes, session से, हाँ,
आई थिंक इस डिस्कशन का यही मोटिव है कि लोगों को पता हो कि ऐसा होगा, क्योंकि अगर किसी को पता ही नहीं है तब तो वो डर जाएगा ना, तब तो वो उसके ऊपर हावी हो जाएगा।
पता होना, यस, कर ही नहीं सकते वो, यस,
बिल्कुल ऐसा है कि जैसे कोई किसी नए रास्ते पे जा रहा है और वहां पर उसको पहले ही पता हो कि अच्छा यहाँ पर ना ये कांटे लगेंगे ही तेरे को, बच ही नहीं सकता, मतलब मे बी वे इतना छोटा है कि वहां से उन कांटों से बचने का तरीका ही नहीं है, कांटे लगेंगे बट थोड़ी सी देर के लिए होगा वो, तेरे को वहां से होकर के ही निकलना पड़ेगा कि वो लगेंगे, तेरे को दर्द भी होगा, खून भी निकलेगा, ये भी होगा वो भी होगा, बट तू डरियो मत, you have to persist in order to reach on the other side.
तो आप, हाँ, थोड़ी सी देर के लिए, टेम्परेरी, तो वो टनल है, हाँ, बट then डरियो मत, you have to persist because yes, हाँ, तो वो शुरू कहाँ से हो रहा है? वो सेल्फ से शुरू हो रहा है।
यहाँ पे थोड़ा सा एक डिफरेंस ऑफ ओपिनियन है, वो खुद से शुरू नहीं हो रहा है, वो बाहर से शुरू हो रहा है, क्योंकि जो उसका खुद जो सेल्फ टॉक है वो तो काम ही नहीं आएगी वहां पे। मे बी वो इस सेशन से शुरू होगा, इस नॉलेज से शुरू होगा जो बाहर से अंदर आएगी,
हाँ, सेशन से होगा, हाँ, because we are providing that understanding, new perspective, yes, हाँ,
new new perspective, new knowledge, वो वहां से शुरू होगा ना, कि जैसे ही कोई न्यू नॉलेज, न्यू पर्सपेक्टिव या कोई न्यू बिलीफ सिस्टम बाहर से अंदर आएगा तब एक क्लैश होगा अंदर।
यस, हाँ, तब क्योंकि हाँ, कोई एक चैलेंज हुआ, बंद करके रखा,
अगर बाहर से कुछ नया आया ही नहीं, उसने पहले ही अपने आप को बंद करके रखा है, अपने दिमाग को बंद कर दिया, जैसे बोलते हैं ना mind is just like a parachute, it can't work unless it's open.
हाँ, ओ इट्स ओपन,
तो I think first step is not motivation, It is not positive self talk.
It's opening yourself to new learning,
Exactly, it is opening yourself to new ideas, to new thoughts, to new possibilities.
to a new learning, to new ideas, to new, new creativity. Open rehna कि possibilities हैं.
Right,
There are n number of possibilities to this particular situation.
exactly, that is precisely the point.
Yes.
क्योंकि कोई जॉब कर रहा है, अगर उसी एग्जांपल पे हम वापस से आए और वो छोड़ना चाहता है अपनी जॉब को, तो पहले तो उसको अपने दिमाग को खोलना पड़ेगा कि अनलिमिटेड पॉसिबिलिटीज हैं।
खोलना पड़ेगा।
यानी क्या-क्या है कि मैं इस जॉब को छोड़ करके इससे बेटर जॉब भी मुझे मिल सकती है, नंबर वन, ये भी एक पॉसिबिलिटी है।
अनलिमिटेड पॉसिबिलिटी मिल सकती है।
बेटर किस वे में? फाइनेंशियली भी बेटर हो सकती है, हो सकता है वहाँ का एनवायरनमेंट भी बेटर हो, हो सकता है वहाँ पे हर चीज़ में इस जॉब से फार बेटर जॉब्स एग्जिस्ट करती हैं और वो मुझे मिल सकती है।
मेंटली करती है, मिल सकती है।
तो पहला तो ये हो गया स्टेप। या फिर इस जॉब को छोड़ करके मैं एक बिजनेस भी शुरू कर सकता हूं और वो बिजनेस कम से कम पैसे में भी कर सकता हूं और उसको बड़े से बड़ा भी कर सकता हूं। या फिर इस जॉब के साथ साथ में भी मैं एक बिजनेस कर सकता हूं। <laughs> पॉसिबिलिटीज तो इमेंस है ना।
हाँ, पॉसिबिलिटीज तो बहुत सारी हैं।
तो पहले उसका दिमाग खुले इन पॉसिबिलिटीज के लिए, जो काम में भी बाहर से होगा, क्योंकि जैसे ये जो कंडीशनिंग हुई है, हुई कैसे है, इट इज नॉट अंदर हुई और वो बाहर रिफ्लेक्ट हो रही है, वो बाहर से अंदर आई है।
राइट। धीरे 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 धीरे।
यानी जो भी हमने नॉलेज गैदर करी, एक्सपीरियंसेस गैदर करे बचपन से लेकर के आज तक, उसके बेस पे कंडीशनिंग हुई है ना,
हाँ। हाँ, अपने सोशल एनवायरनमेंट से जो भी हमने सीखा है, जो भी हमने गैदर किया है, बिकॉज हम अपने एनवायरनमेंट से सीखते हैं।
जो भी हमने गैदर किया है।
सबसे पहले एक बच्चा है, वो सबसे पहले अपने पेरेंट्स से सीखता है।
राइट, हाँ, पेरेंट्स से सीखता है, राइट,
वो बाहर की दुनिया को अपने पेरेंट्स के पर्सपेक्टिव से ही देखता है कि यही हो सकता है, यही बाहर की दुनिया है, यही दुनिया है और बाहर की दुनिया भी ऐसी ही है।
एग्जैक्टली, ये ही दुनिया है, हाँ, राइट, हाँ,
अब धीरे धीरे जैसे वो स्कूल जाने लगता है तो वो सोचता है अच्छा ये भी है, ऐसा भी होता है कि अच्छा दूसरे कल्चर से, दूसरे रिलीजन से बच्चा आ रहा है, अच्छा उनके घर में ऐसा होता है, क्योंकि मैं तो अभी तक उसी में था, तो वहाँ पे क्या होगा, कॉन्फ्लिक्ट होना शुरू हो जाएगा।
ऐसा भी होता है, हाँ, राइट, हाँ, राइट, हाँ,
अब एक बच्चा अपने आप को डिफ-, वही डिफेंस मैकेनिज्म काम करने करेगा, एक अपने उसको कल्चर को डिफेंड करेगा, दूसरा अपने कल्चर को डिफेंड करेगा, तो there is a conflict everywhere.
हाँ, Conflict किसी को अच्छा नहीं लगता है, बट उसके लिए जो वो इंसान है उसको मेंटली प्रिपेयर्ड होना पड़ेगा।
नहीं लगता है
यानी जैसे ही वो सिगरेट छोड़ने की कोशिश करेगा तो उसको ये बात पता होनी चाहिए कि कुछ दिन तक बहुत बड़ी प्रॉब्लम क्रिएट होगी, क्रेविंग्स होंगी, इस इस तरह की ये चीजें होंगी।
मुझे ये। हाँ, हाँ,
Maybe he can talk to somebody जिसने वो किया और उसमें वो सक्सेसफुल हुआ, तो वो बताएगा कि देख पहले दिन ऐसा होता है, दूसरे दिन ऐसा होता है, तीसरे दिन, लेकिन फिर छह सात दिन बाद धीरे धीरे सिम्टम्स जाने लग जाते हैं और फिर बेटर होने लग जाता है।
धीरे धीरे।
फिर उसके बाद में एनर्जी बढ़ने लग जाती है, स्टेमिना बेटर होने लग जाता है।
बट देन पता है क्या है, इस, इस चीज़ में भी, इसमें भी then again I will put a conflict on this.
हम्म।
अगर मैंने फलाने के एक्सपीरियंस से ये चीज़ करी, उसका सर्कमस्टांसेस अलग रहा, उसका एक्सपीरियंस अलग हो सकता है, सब कुछ उसका हो सकता है, उसकी फैमिली बहुत ज़्यादा मोटिवेटिंग है, उसको एक्सटर्नली किस कैसे वो मिला सपोर्ट।
ओ, उसका एक्सपीरियंस अलग हो सकता है, बिकॉज हो सकता है उसका डीएनए, उसका जेनेटिक कोड बिल्कुल अलग है हमसे, राइट, वो सपोर्टिंग है, हाँ, राइट,
तो, तो यहाँ पर भी आप किसी का एग्जाम्पल लेके आप अपने ऊपर हंड्रेड परसेंट अप्लाई नहीं कर सकते,
I was about to say that कि उसको एज इट इज अप्लाई नहीं करना है, बट वहां से इंस्पिरेशन ले सकते हैं कि मोर और लेस ऐसा कुछ होगा, क्योंकि मोर और लेस तो ऐसा ही होता है ना सबके साथ में ही।
नहीं कर सकते। इंस्पिरेशन ले सकते हो कि यस this is the मोर और लेस ऐसा कर सकते हैं। हाँ हाँ, बट देन हमारी अप्रोच क्या है उस चीज़ को।
हाँ हाँ,
हो सकता है उस बंदे ने दो दिन में ही सिगरेट एडिक्शन छोड़ दिया हो, और ऐसा ही होता है, एक, एक किक, वो एक कहते हैं ना किक आनी चाहिए माइंड में, एक किक आती है कि मुझे अब कल से नहीं करनी है ये चीज़,
राइट राइट, चाहे वो सिगरेट एडिक्शन हो, चाहे वो जॉब हो, चाहे वो रिलेशनशिप हो, राइट।
कुछ भी हो, हाँ एवरीथिंग, ये हमारी ओवरऑल लाइफ में अप्लाई करता है।
हम्म,
एक किक आता है
बट वो किक किक हमेशा सही नहीं होती है, मतलब राइट <laughs> हाँ, it could be impulsive, right, हाँ, और कंपल्सिव इवन, राइट।
हमेशा से, ऑब्वियसली है, एक हम रिपल्सिवली उस चीज़ को हम नहीं वो कर सकते कि नहीं मैं, हाँ इम्पल्सिव नहीं होना, हाँ सो वी कैन नॉट जस्ट मैं तो कल से जॉब पे नहीं जा रही, it can not be like that.
हम्म
धीरे धीरे उस चीज़ को फॉर्म में लेकर आना पड़ेगा, धीरे धीरे उस थॉट पे डेवलप करना पड़ेगा।
हम्म हम्म, एक ब्लूप्रिंट बनाना पड़ेगा, राइट।
मुझे अगर एक ब्लूप्रिंट बनाना पड़ेगा, मुझे अगर पता है कि मुझे फिजिकली फिट होना है फॉर एग्जाम्पल, तो उस चीज़ के लिए सबसे पहले, अब मैं दस बजे उठने की आदत है मुझे, धीरे धीरे बेबी स्टेप क्या होगा, मुझे फिट होना है, पहले धीरे धीरे आई स्टार्ट वेकिंग, नौ बजे उठ जाऊंगा।
हम्म, हाँ, राइट, नौ बजे उठना होगा। हम्म
उससे पहले क्या होगा, मुझे दस बजे सोना है रात को पहले, फिर, और ज़रूरी नहीं कि एक दिन नौ बजे उठ गए तो चलो मैं चलता हूँ, हो सकता है वो एक दिन जाओ, दो दिन जाओ, दो, दो दिन के लिए आप मोटिवेटेड हो, तीसरे दिन अब मैं नहीं जा रहा।
हम्म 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 हम्म, राइट।
देन वहीं पे वो चीज़ सेल्फ टॉक काम करेगी कि नहीं चल कोई बात नहीं, आज थोड़ा कम कर लियो बट कर तो सही, एफर्ट तो कर
हम्म, उस वक्त जब हमारी feelings हमको रोकेगी वो काम करने से, तब हमें पता होना चाहिए कि ऐसा सबके साथ होता है, ऐसा सिर्फ मेरे साथ नहीं होता, ऐसा सबके साथ होता है।
कि हमें क्या, हाँ
यानी कि nobody feels like doing an exercise in the beginning, किसी की भी फीलिंग नहीं करती है कि वर्कआउट करो, अच्छा नहीं लगता है करके, या अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकलना किसी को भी अच्छा नहीं लगता है, या अपनी टंग पे कंट्रोल करना किसी को भी अच्छा नहीं लगता है।
बाहर आना, राइट, अच्छा नहीं लगता क्योंकि हम प्लेजर सीकिंग, हाँ
तो बुरा लगेगा, बुरा लगेगा, पहले तो उसको ये पता होना चाहिए, ताकि जब वो बुरा लगे तो वो घबराए नहीं। फिर उसके बाद में जो नेक्स्ट स्टेप है वो ये है कि उस वक्त जब बुरा लग रहा है तो वो immediately within five seconds action में आ जाए। यानी कि दो दिन तीन दिन आपने जैसे कहा, जैसे ज़्यादातर लोगों के साथ होता भी है कि जिम गए या कोई वर्कआउट करने गए या योगा किया, कुछ भी किया, दो तीन दिन तक तो बड़े एनर्जेटिक थे, चार्ज्ड अप थे, मोटिवेटेड थे, कर लिया। चार पांच दिन बाद क्या हुआ कि मन नहीं कर रहा, they don't feel like doing it.
मन नहीं कर रहा,
Maybe वो जिम करने की वजह से या वो एक्सरसाइज करने की वजह से बॉडी में पेन हो रहा है, जो होएगा ही शुरू में, क्योंकि मसल्स जब तक टीयर नहीं होगी तब तक ग्रो कैसे करेगी,
पेन हो रहा है, हाँ तो वो जो क्रैम्प्स आ रहे हैं ना उसको फाइट करने के लिए भी जाना पड़ेगा आपको।
राइट right, तो अब उस वक्त जैसे ही अंदर से ये आया कि छोड़ना क्या करना है, बिकॉज ऑफ उसके पीछे रीजन क्या है, वो physical pain and physical sensations जो कि हमको रोक रही है आगे बढ़ने से, जो एक अनकंफर्टेबल फीलिंग है, और यहाँ की जो कंफर्टेबल फीलिंग है बेड पे पड़े रहने की, सुबह नौ दस बजे तक ग्यारह बजे तक सोने की, वो एक प्लेजरेबल फीलिंग है और दूसरी तरफ से एक पेनफुल फीलिंग है।
हाँ। प्लेजरेबल।
तो दोनों ही हमको रोक रही है आगे बढ़ने से।
हाँ।
तो उसके पांच सेकंड के अंदर अंदर इमीडिएटली बेड से खड़े हो जाना है, क्योंकि अगर पांच सेकंड में उसने एक्शन नहीं लिया तब तो वो गया।
एक्शन गए।
उसको पांच सेकंड रूल भी पता होना चाहिए, फाइव सेकंड रूल।
हाँ हाँ, five second rule, yes.
इसके ऊपर आई थिंक कुछ रिसर्चेज हुई है, इसका कोई नाम भी है, I am not sure.
I'm even I'm not uh, into I'm not I'm bad with names, so <laughs> I don't remember the names.
अच्छा ठीक है, ठीक है, okay okay, that's okay. <laughs> Basically उसको पता होना चाहिए कि ऐसा होगा कि जैसे हम कुछ भी नया करेंगे तो ऐसी प्रॉब्लम्स आएंगी, बट जब आए तो पांच सेकंड के अंदर अंदर कोई बेबी स्टेप लेना है।
हाँ, आएंगी। बेबी स्टेप लेना है।
बेबी स्टेप क्या है? उठ करके खड़े हो जाना है और बोलना है चल कोई बात नहीं, एक घंटा नहीं करूंगा, पांच मिनट करके आ जाऊंगा।
हाँ, पर जाओ तो सही।
फिर हो सकता है जब वो जाएगा पांच मिनट करने के लिए तब वो बीस मिनट हो जाए।
हाँ, तो वो ज़्यादा, हाँ, तो जाओ तो सही, तो वो एफर्ट तो लो, तो वो कॉन्शियस एफर्ट तो लो, तो सेल्फ अपने आप को मोटिवेट करने के लिए वो एफर्ट तो लो, एफर्ट तो आपको ही करना पड़ेगा।
राइट राइट राइट।
आप सैकड़ों मूवीज देख लो, सैकड़ों बुक्स पढ़ लो positive thinking के ऊपर, बट चलो you will not, you are not making it into your system, you are not letting it into your system. Basically आप एक कॉन्शियस एफर्ट ही नहीं कर रहे हो। हाँ, मैंने फलानी मूवी देखी थी, उसमें ये ये चीज़ हुई थी, बट आपने उससे क्या अंडरस्टैंड किया, आपने उससे क्या टेक इन किया, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। हमारी, हमारी लाइफ में जो लर्निंग का एक मेथड है, जो इन्फॉर्मेशन है, वो एक बॉटल नेक सिस्टम में हमारे अंदर स्टोर होती है।
बॉटल नेक का क्या मतलब हुआ?
बॉटल नेक का मतलब है, जैसे बॉटल नेक छोटी होती है, एक बॉटल है, एक जो उसका कैप नीचे से बड़ी होती है, सो जो नीचे का है that is our memory store house, तो जो सबकॉन्शियस बोलते हैं।
ऊपर से छोटी होती है, नीचे से बड़ी होती चली जाती है। राइट, okay, जिसको सबकॉन्शियस भी बोल सकते हैं।
तो जो बॉटल नेक है उसमें से हम बहुत सारी इन्फॉर्मेशन से हम क्या लेके जा रहे हैं, हमने किस चीज़ पे अटेंशन दिया। जैसे मेमोरी के तीन सिस्टम्स हैं, sensory memory, short term memory and long term memory. Sensory memory में क्या होगा, कुछ भी सेंसेस हैं, आई सी, विजुअल, जो भी आपके सेंसेस वो करते हैं, वो सेंसरी मेमोरी से शॉर्ट टर्म मेमोरी में तब जाता है जब आप उस पर अटेंशन देते हो, फोकस करते हो, कुछ अटेंशन देते हो, you pay an attention to certain stimulus.
फोकस करते हो। राइट
Stimulus is a occurrence.
Right.
आपने इस चीज़ पे अटेंशन दिया, अब अटेंशन से वो शॉर्ट टर्म से लॉन्ग टर्म में जाएगा और लॉन्ग टर्म में वो स्टोर हो जाएगा। तो बहुत सारी इन्फॉर्मेशन है आपके पास, उसमें से आप क्या-क्या टेक अवेज ले रहे हो। फॉर एग्जाम्पल, जैसे आपने पहले भी बोला था कि अपने फ़ायदे के लिए हम सोचते हैं कि हाँ भाई positive सोचना है, मैं सक्सेसफुल हो जाऊंगा, ये है वो, सेल्फ ग्लोरिफिकेशन है। तो positive सोचो, बहुत सारी इन्फॉर्मेशन है, बट आपको किस तरीके से आपकी लाइफ में, आपकी लाइफ का एक कंटेक्स्ट है, आपकी लाइफ की एक अंडरस्टैंडिंग है, आप उस टेक अवे को अपनी लाइफ में किस तरीके से इम्प्लीमेंट कर सकते हो, वो अंडरस्टैंडिंग बेसिकली। तो हर चीज़ को, हर कंटेक्स्ट को अंडरस्टैंड करना बहुत ज़रूरी है।
स्टैंड पॉइंट को समझना कि किस स्टैंड पॉइंट से क्या बात कही जा रही है, फिर उसको देखना कि हाँ किस पे फोकस करना है।
क्या बात करी जा, हाँ, अपने किस पे फोकस कर सकते हैं हम, तो वो अटेंशन दी आपने और उसके बाद वो लॉन्ग टर्म में वो आपकी जो लर्निंग है वो वो हैबिट
राइट वो हैबिट पैटर्न में वो बेसिकली एक नया हैबिचुअल पैटर्न डेवलप हो रहा है।
हाँ हाँ
लॉन्ग टर्म मेमोरी कुछ नहीं है, बेसिकली एक सबकॉन्शियस लेवल पे हमारी एक हैबिट क्रिएट हो रही है।
हाँ।
तो कोई भी नई हैबिट को इनकलकेट करने के लिए what you are saying is तीन स्टेप्स हो गए। एक है सेंसरी परसेप्शन, यानी कि अच्छा देखो और अच्छा सुनो, क्योंकि यहीं से हम जो भी सीखते हैं आई थिंक 99% यहीं से सीखते हैं, right?
आपको एक हाँ। हम्म हम्म what we see and what we hear, hmm
What we see and what we hear. तो जो भी पहले तो ये चूज करो कि क्या देखना है और क्या सुनना है बेस्ड अपॉन कि आपकी सिचुएशन क्या है।
that is the thing.
I think ये इंटरलिंक्ड हो गया एक तरीके से, क्योंकि हम ये नहीं कह सकते बिल्कुल ऐसा हो गया मुर्गी और अंडा वाला एग्जाम्पल कि पहले क्या आता है, क्योंकि आप ये देखिए ना कि हमारी अटेंशन कहाँ जाएगी, जो हमारी लॉन्ग टर्म मेमोरी में है बाय डिफॉल्ट, जो प्री कंसीव जो हमारे आइडियाज हैं, नोशंस हैं, या जो हैबिचुअल पैटर्न्स हैं, या जो भी हमारे दिमाग में ऑलरेडी स्टोर्ड है, वही हमें दिखता है, वहीं पे हमारी अटेंशन जाती है, और जहाँ पे अटेंशन जाती है वो और पक्का होता चला जाता है।
हाँ हाँ। <laughs> हाँ, जो प्री कंसीव्ड नोशंस हैं, हाँ। हाँ, राइट राइट, पक्का हो जाता है।
तो एक तरीके से ये एक लूप है।
हाँ,
तो आई थिंक जो सबसे पहला स्टेप आएगा कुछ भी बदलने का, क्योंकि वो जो positive सेल्फ टॉक है या जो सेल्फ टॉक है वो तब तक काम नहीं आएगी जब तक कि जो सेंसरी परसेप्शंस है वो चेंज नहीं होगी। यानी कि कोई कुछ बहुत ही गलत देखता रहे, कुछ बहुत ही नेगेटिव देखता रहे, पूरे दिन उल्टी सीधी न्यूज़ पढ़ता रहे और फिर वो ये सोचे कि अंदर positive सेल्फ टॉक हो जाएगी, that is not possible.
not possible. I have an example for this. One of my clients, मतलब we call uh, people who come for counseling, we call them clients. So one of my clients told me कि यार मैं बहुत ज़्यादा positive देखती हूँ, मैं पंद्रह मिनट बीस मिनट लगातार, बट मैं कॉन्सेंट्रेट नहीं कर पा रही हूँ। आई वाज लाइक कि ऐसा क्यों है, वाई यू नॉट कि आप ये करो वो करो। सडनली शी टोल्ड मी कि मैं दो ढाई घंटे क्राइम पेट्रोल देख रही हूँ। I was like, my reaction was, मैंने कहा ढाई घंटे आप क्राइम पेट्रोल देख रहे हो एंड पंद्रह मिनट आप सिर्फ positive एक स्पीच सुन रहे हो, तो आप सोचो उसका इम्पैक्ट और एक इसका इम्पैक्ट, वो बेचारा क्या करेगा, वो पंद्रह मिनट की वीडियो वो क्या करेगी।
Right.
पर आप बेसिकली जैसे व्हाट आई कॉल इज, जैसे आप एक फिजिकल बीइंग को रखने के लिए आप डाइट कर रहे हो फॉर एग्जांपल, तो आप कचरा खा रहे हो या आप अच्छा खाना खा रहे हो तो आपकी बॉडी पे इफेक्ट उस तरीके से करेगा।
Hmm. Right.
तो उसी तरीके से माइंड को भी तो आप जो फीड कर रहे हो दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट.
वहाँ पे भी एक कॉन्फ्लिक्ट होगा, क्योंकि जो इंसान की आदत पड़ी हुई है, जिसकी कचरा खाने की आदत पड़ी हुई है, जैसे वो अच्छा खाएगा तो अच्छा उसको बुरा लगने लग जाएगा।
वो वो एकदम से लूज मोशन हो जाएँगे, तो वही माइंड हमारा वो उस तरीके से करेगा कि नहीं कर पाएगा।
राइट, हाँ, वो कॉन्सेंट्रेट ही नहीं कर पाएगा। फॉर एग्जाम्पल इस कॉन्वर्सेशन को, जो कि इतनी लंबी कॉन्वर्सेशन है, ये पॉडकास्ट को कोई सुनने बैठ जाएगा जिसकी आदत है, मान लो टिकटॉक अब तो बैन हो गया है, बट टिकटॉक के ऊपर क्या होता था, छोटी छोटी वीडियोस होती थी कुछ सेकंड्स की, उसकी आदत है वही दस बीस सेकंड की, तीस सेकंड की वीडियोस देखने की, ऑटो सजेशन के थ्रू अपने आप ही अलग वीडियो आती चली जा रही है, नेक्स्ट आती जा रही है, नेक्स्ट आती जा रही है, और उसका है कि बैठे रहो और देखते रहो और उसमें अपना दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है, एक के बाद एक, और अपने आप ही रिएक्शंस होते रहे, हंसते रहो, ये होते रहो, वो होते रहो।
हाँ, वीडियोस आती थी छोटी छोटी। हाँ हाँ। <laughs>
वो अगर इस कॉन्वर्सेशन को सुनेगा और समझने की कोशिश करेगा, सब उसके ऊपर से निकल जाएगा, अंदर उसके कॉन्फ्लिक्ट होगा बहुत बड़ा।
हाँ, इसीलिए सेल्फ motivation का यही है कि पहले खुद के कॉन्फ्लिक्ट्स जो हैं वो रिजॉल्व करो।
पहले तो अंडरस्टैंड करो कि ये जो motivation की प्रॉब्लम है, ये प्रॉब्लम है क्या, ये प्रॉब्लम, राइट,
प्रॉब्लम है भी या नहीं, सबसे पहले तो यही कन्फ्लिक्ट है ना कि ये, क्या ये प्रॉब्लम है। मैं तो positive ही रहता हूँ हमेशा, तो पहले फिर भी मैं मोटिवेटेड नहीं हूँ।
फिर भी मैं मोटिवेटेड नहीं रह रहा हूं, राइट। तो पहले तो प्रॉब्लम को समझो।
तो पहले तो ये सोचो, पहले प्रॉब्लम को समझो, understanding
I think first step is understanding, understanding of the problem.
Of the problem कि ये प्रॉब्लम है।
This problem of comfort zone, we can call it comfort zone, we can call it habitual pattern, we can call it anything, we can call it old versus new, right?
yes, habitual pattern, anything, हाँ, new, कुछ भी कह लो, हाँ,
ये जो कॉन्फ्लिक्ट है, तो पहले तो इसको पूरे को समझो, इस स्ट्रक्चर को समझो आराम से, ठंडे दिमाग से बैठ करके, कि ये नहीं कि एक बार इस वीडियो को देख लिया तो मुझे समझ आ गया।
समझो, हाँ,
आराम से बैठो, क्योंकि अगर आपकी वो टिकटॉक देखने की आदत थी तो एक बार में तो समझ आने वाला है नहीं।
नहीं आएगी धीरे धीरे, हाँ,
इसको दो बार देखो, तीन बार देखो, चार बार देखो, आराम से लेट इट सीप इन के अंदर ये जाए पहले बातें, क्योंकि एक नई दुनिया है।
हाँ, हाँ,
तो धीरे धीरे हमको, या जो भी जो लोग देख रहे हैं, धीरे धीरे उनको कुछ समझ आने लग जाएगा, अंडरस्टैंडिंग के लेवल पे कुछ चेंजेस होंगे।
कुछ चेंजेस होंगे,
फिर अपने जो सेंसरी परसेप्शंस हैं उनको चेंज करो, यानी जहां से भी कचरा अंदर जा रहा है उससे अपना ध्यान को हटा करके कुछ ढंग का कंटेंट कंज्यूम करो, डिपेंडिंग अपॉन कि आप किस फील्ड में हो एंड डिपेंडिंग अपॉन कि आप पाँच साल बाद, दस साल बाद अपनी लाइफ में क्या अचीव करना चाहते हो, उसके अकॉर्डिंग अपने कंटेंट को चूज करो, अपनी जो परसेप्शंस हैं उसको चेंज करो।
हाँ, चेंज करना, हटाकर, हाँ, किस फील्ड
यानी जैसे ही हम वो चेंज कर देंगे जो हम देख रहे हैं और सुन रहे हैं, ऑटोमेटिकली हमारी जो अटेंशन है वो नेगेटिव से positive की तरफ शिफ्ट हो जाएगी, अगर हम ये वर्ड्स यूज करें।
शिफ्ट हो जाएगी, हाँ,
वैसे मैं इसको बहुत कॉशियसली यूज करता हूँ इन वर्ड्स को, बिकॉज नेगेटिव positive का मतलब लोग कुछ और निकाल लेते हैं।
बहुत समझ, हाँ, अलग है,
बट अगर हम सिंपल वे में बोले तो इट कुड बी कि जहां से आपकी अटेंशन ऐसी जगह से हट सके जो कि आपको रोक रही है और ऐसी जगह पे आ सके जो कि आपको आगे बढ़ाएगी, जिसकी वजह से आप ग्रो करोगे।
आगे बढ़ानी है, हाँ,
तो उसको जिसकी वजह से आप अंदर से और बाहर से ग्रो करते हो उसको हम positive बोल सकते हैं, जो आपको रोकती है उसको हम नेगेटिव बोल सकते हैं, क्योंकि रुकना इज डेथ, रुकना is decay, that is a law of nature, and आगे बढ़ते रहना इज ग्रोथ।
नेगेटिव बोल सकते, ग्रोथ। पहला इज अंडरस्टैंडिंग द प्रॉब्लम कि ये प्रॉब्लम है, एक्सेप्ट करना कि हाँ मैं इस प्रॉब्लम में हूँ, मुझे ये प्रॉब्लम है।
हाँ, राइट, डिनायल मोड में ना रहना, हाँ,
तीसरा, मुझे इसे डिनायल मोड में ना आ जाए। तीसरा है मैं क्या कर सकता हूँ कि मेरा ये चेंज हो।
कि क्या क्या पॉसिबिलिटीज हैं,
पॉसिबिलिटीज, लर्निंग और अनलर्निंग का कॉन्सेप्ट है जो अनलर्न करना जो हमारी प्रीवियस बिलीफ सिस्टम है, एंड देन अगेन अंडरस्टैंड कि ये कॉन्फ्लिक्ट रहेगा,
हाँ, and you must not get carried away by that conflict, क्योंकि वो तो रहना ही है, मरते दम तक रहेगा और हर एक की लाइफ में रहेगा और हर एक की लाइफ में है।
हाँ रहेगा, है,
जो सोशल मीडिया पे ऐसे शो कर रहे हैं कि मेरी लाइफ में कोई कॉन्फ्लिक्ट नहीं है, वो झूठे एक नंबर के।
झूठे हैं वो, फेस पे वो मुखौटा पहना हुआ है उन्होंने, हाँ, जिसके प्रॉब्लम ना हो,
ऐसा कोई नहीं है, ऐसा कोई नहीं है पूरी दुनिया में जिसकी लाइफ में कोई प्रॉब्लम ना हो या जिसकी लाइफ में कोई कॉन्फ्लिक्ट ना हो। हर एक के लाइफ में कोई ना कोई कॉन्फ्लिक्ट चलता ही रहता है और चलता ही रहेगा मरते दम तक, अगर हम ग्रो करने की कोशिश करेंगे तो।
कॉन्फ्लिक्ट ना हो, रहेगा। तो अगर मैं, हाँ, ये वीडियो भी पूरा लोग, पूरे, पूरी वीडियो भी वही लोग देखेंगे जो एक्चुअली में चेंज चाहते हैं। अगर कोई ल-, बहुत कम लोग देखेंगे क्योंकि वो चेंज, अ-, अच्छा, चाहना और करना is again different, but it will be another discussion.
यानी कि बहुत कम लोग। <laughs> नहीं, इसमें एक और भी एक लेयर आ जाती है एक है चाहना यानी कि विश, एक है डीपली चाहना यानी कि डिजायर, एक है बर्निंग डिजायर, और फिर है करना।
विश, चाहना, और हाँ, करना, हाँ करना।
वो तो बहुत बाद का स्टेप आ गया। हाँ, right,
तो इट्स, अगर मैं बहुत एक कंक्लूजन पे आए अगर हम, और मैं मिनिमाइज कर दूँ सारे स्टेप्स को, तो पहले समझना, understand that this is a problem, problem, then understand that you are in the, in this problem, then changing your belief system एकदम से नहीं होगा, कॉन्फ्लिक्ट होगा, कॉन्फ्लिक्ट होगा,
understand the problem, right right. मतलब हर लेवल पे कोई ना कोई कॉन्फ्लिक्ट होगा जैसे ही हम कुछ भी बदलने की कोशिश करेंगे।
कोशिश करेंगे,
The moment we think about changing something about our personality, there will be a conflict, that is inevitable.
yes,
Please आगे आप बताइए।
inevitable, yes. And then last I would say observation.
Then fourth step, हाँ,
Observe yourself as you go through these changes. अगर आप
rather than getting too attached to some positive और नेगेटिव, कि मतलब बीच बीच में ऐसा भी होगा कुछ दिन जब कुछ बहुत अच्छा हो जाएगा आपके साथ में, और कुछ ऐसा भी होगा जब बहुत बुरा हो जाएगा।
और नेगेटिव, हाँ, बट हाँ, हाँ, यस,
बट ऑब्जर्वेशन का आपका मतलब यह है कि उसको लेट गो करो, उसको सीरियसली मत लो।
खुद को ऑब्जर्व करना, यस, हाँ, बट खुद को ऑब्जर्व करो, खुद के इमोशंस को एज अ, अगर आप खुद को वैसे ऑब्जर्व नहीं करोगे, खुद को as a third person observe करने की कोशिश करो, खुद को as a third, हाँ, हाँ, आप खुद को ऑब्जर्व करो कि आप इस पर्टिकुलर चीज़ को कैसे परसीव कर रहे हो, एंड खुद को ऑब्जर्व कर रहे हो कि ये कॉन्फ्लिक्ट हो रहा है मुझे, तो मैं इस चीज़ को कैसे परसीव कर रहा हूँ, या मैं इस कॉन्फ्लिक्ट से बचने के लिए मेरा डिफेंस मैकेनिज्म, बेसिकली अपने आप को एक थर्ड पर्सन की तरह रख के देखो, what are you doing, what changes are you bringing in your life, is it happening और is it not happening?
That's what, right. You don't get too attached to the positive और the negative outcomes
If it is happening that means you are on the right path, but if it is not happening, that means there is again, you have to start the from step one.
from step one, right,
And again, always remember, everything in our life is systematic and has to have or has to be achieved in a baby step manner.
right, right,
अगर हम ये सोचे कि मुझे 10 साल बाद ये बिल्डिंग खड़ी करनी है, तो उसके लिए आज एक ब्लूप्रिंट बनाना पड़ेगा और उसके लिए उसकी नींव रखनी पड़ेगी, उसके लिए सारे रिसोर्सेज देखने पड़ेंगे कि क्या है और क्या नहीं है, और फिर उस पर बिल्ड करना पड़ेगा। And it is a slow and it is a gradual process. जैसे आपने बीच में एक एवोल्यूशन का एग्जाम्पल लिया, एवोल्यूशन भी it's a gradual process.
right.
Evolution did not happen in one day, है ना? तो एवोल्यूशन जो है, हम अभी भी एवोल्यूशनरी स्टेज में हैं and we will keep on evolving. तो उस एवोल्यूशन को ये समझना कि इट, और ये जो हैबिट्स हैं, habit formation, everything is a part of evolution. तो it is a slow process. This very understanding that everything happens gradually and slowly will bring a very good change in us.
हमने क्या-क्या एग्जांपल्स यहाँ पे टच करे थे, उन सारे एग्जांपल्स को सम अप कर दें इन स्टेप्स के थ्रू, तो आई थिंक वो अच्छा हो जाएगा।
Cigarette smoking,
हमने तीन एग्जांपल्स टच करे थे अपनी पूरी कॉन्वर्सेशन में, एक सिगरेट का, एक हमने, अ, जिम का एग्जांपल टच किया था और एक जॉब का एग्जांपल टच किया था।
हाँ, जॉब का, जॉब का,
अगर इन तीनों एग्जांपल्स को हम स्टेप बाय स्टेप देखें कि ये सारे स्टेप्स इसमें कैसे अप्लाई होते हैं, कि चाहे सिगरेट हो, चाहे एक्सरसाइज का हो या फिर जॉब को स्विच करने का ऑप्शन हो, या जॉब को स्विच करके जो भी अपना बिजनेस करना है या वट एवर इट इज़। तो इसमें क्या करना होगा, स्टेप वन में
अंडरस्टैंड करो कि ये प्रॉब्लम है।
अंडरस्टैंड करो कि ये प्रॉब्लम है, यानी कि अगर आप सिगरेट पी रहे हो तो सबसे पहले तो ये समझो कि ये प्रॉब्लम है।
क्या ये प्रॉब्लम है? Is it a problem? Question mark.
हाँ, कि is it a problem, may not be a problem in the short term but in the long term it's a problem.
Long term
Cigarette के एग्जाम्पल में तो हम बोल सकते हैं लोगों को पता है कि वो प्रॉब्लम है।
problem है,
दूसरा जो हमारा एग्जाम्पल था हेल्थ वाला, उसमें भी इंसान को ये समझना पड़ेगा कि अगर मैं कोई वर्कआउट नहीं करता हूं इसके लॉन्ग टर्म इफेक्ट्स क्या होंगे, कि अगर मैं अपनी मसल्स को स्ट्रांग नहीं बनाता हूं तो मेरी बोन्स के ऊपर किस तरीके से इफेक्ट आएगा, वो हम अपने घर में ऑब्जर्व कर सकते हैं, लोगों को देख सकते हैं कि उसकी वजह से क्या प्रॉब्लम होती है।
तो इसके लॉन्ग टर्म क्या क्या हो सकते हैं, इफेक्ट आएगा। हम्म,
तो पहला तो स्टेप ये है कि प्रॉब्लम को समझो कि अगर हम कुछ नहीं करते हैं, यानी उस लेजीनेस को अपने ऊपर हावी होने देते हैं, तो कितनी बड़ी प्रॉब्लम फ्यूचर में क्रिएट हो सकती है।
हाँ,
शॉर्ट टर्म में प्लेजर है बट फ्यूचर में कितनी बड़ी प्रॉब्लम है।
राइट,
और तीसरा हमारा एग्जाम्पल था जॉब वाला, कि अगर एक टॉक्सिक एनवायरनमेंट में आप जॉब कर रहे हो तो वो कितनी बड़ी प्रॉब्लम है। वो उसके लिए ज़्यादा कुछ नहीं करना है, गूगल पे जाकर के study करो, देखो मंडे के दिन सबसे ज़्यादा हार्ट अटैक लोगों को क्यों आते हैं, मंडे मॉर्निंग में ऐसा क्या होता है।
हाँ। <laughs> राइट राइट,
तो आप भी उसमें से एक हो सकते हो कि जो भी आप सोच रहे हो वो सब बेकार है अगर कल आपको हार्ट अटैक आ जाए तो।
हाँ, सी आप, आप आपका सिस्टम ही कोलैप्स कर जाएगा तो आप आपके बैंक में पड़े हुए पैसे काम नहीं आएंगे, कुछ भी काम नहीं आएगा, दे विल सफर।
एज सिंपल एज दैट, कुछ भी काम नहीं आएगा। और आपकी फैमिली भी क्या करेगी, मतलब सब कुछ ही बेकार है अगर आप ओवर stress वाली स्टेट में हो।
हाँ, अगर आप मेंटली पीसफुल नहीं हो। हाँ, ओवर, हाँ,
अगर माइनर है वो तो चलता है, बट अगर आपकी लाइफ में बहुत ज़्यादा stress है बिकॉज ऑफ योर जॉब, तो I think there is high time कि आप कुछ और सोचो, <laughs> राइट।
राइट,
तो पहला स्टेप तो हो गया तीनों ही केस में understanding the problem deeply.
understand the problem deeply,
इस अंडरस्टैंडिंग को भी हम ब्रेक डाउन कर सकते हैं दो पार्ट्स में कि अभी एग्जैक्टली क्या हो रहा है और आगे क्या होने वाला है, maybe on a piece of paper, कि अगर मैं ये करता रहा तो अभी इसके क्या प्रोज एंड कॉन्स है और फ्यूचर में पांच साल बाद या दस साल बाद इसके क्या प्रोज एंड कॉन्स होंगे।
और आगे क्या हो सकता है, right, और आगे जाके क्या होंगे,
तो इसका मतलब कि एक पेपर पेन लेकर के उसको अंडरस्टैंड करो डीपली, जो भी आप करना चाहते हो उसको, कि जो करते रहे अगर वैसे ही करते रहे तो क्या होगा, उसके अपने क्या प्रोज एंड कॉन्स है, और अगर चेंज किया तो उसके अपने क्या प्रोज एंड कॉन्स है। तो that must be very clear, that is like understanding the problem.
राइट, राइट, Right, कि आप उस प्रॉब्लम में हो, एक्सेप्टेंस
What is step two? कि एक्सेप्ट करो कि I am in that problem. ये नहीं कि रात को जा करके दो पैग लगाए और सोचा कि कि फर्क पैदा है।
हो जाएगा।
ये बड़ा टिपिकल डायलॉग है दिल्ली में, तो आपने सुना होगा, बहुत चलता है।
हाँ। <laughs> I, I uh, come from a Punjabi family, so I understand this concept कि की फर्क पैंदा होन दे जो होन दे, देख लांगे, टाइप दैट, इट होने दो जो होना है।
okay okay, हाँ। <laughs> हाँ, my wife is Punjabi and I am Baniya, तो मैंने भी ये डायलॉग बहुत सुना है।
ओके,
अरे खा लेना, की फर्क पैंदा है।
इग्नोरेंट, हाँ वही ना, इग्नोरेंट,
पहले उनको ये समझ आए कि फर्क पैंदा है।
हाँ कि फर्क पड़ रहा है, एंड देन एक्सेप्ट कर रहे हो खुद को, तो अंडरस्टैंडिंग देन एक्सेप्टेंस
<laughs> पहला हो गया अंडरस्टैंडिंग ऑफ द प्रॉब्लम, दूसरा है acceptance of the fact that I am in a problem and I need to find out a solution.
कि मैं इस प्रॉब्लम में हूँ। Yes, find out a solution. Third is conflict को एक्सेप्ट करना,
The moment you try to change something there is going to be a conflict, लड़ाई होगी।
change it. तो ये understanding that there will be conflict at every step of change and understand that and remember it, recall कर लो, अपने सिस्टम में लिख लो कहीं पे भी, change is the only constant.
Maybe हम इसको एक नाम दे सकते हैं जिस कॉन्फ्लिक्ट की हम बात कर रहे हैं, जिससे कि हर कोई एकदम से रिकॉल करे और उसको समझ आए कि एग्जैक्टली क्या हो रहा है। We can call it Mahabharat, है ना?
Okay, <laughs> या या फेयर इनफ, या
<laughs> Between what should be and what is, right?
हाँ, what is and what it should be.
It's a conflict between right and wrong, it's a conflict between two ideologies, it's a conflict between two thought processes, right?
Yes, yes, conflict होगा,
तो एक कॉन्फ्लिक्ट होगा, तो मतलब कि तीसरे स्टेप में एक महाभारत होगी, बाहर भी और अंदर भी, उसके लिए रेडी रहना है।
होगी, हाँ, देन रेस्ट, Yes,
तो you need to be a warrior. तो अब उस कॉन्फ्लिक्ट की वजह से डरना नहीं है, एक्ट करते रहना है।
हाँ, एक्ट करना है,
यानी अगर हम महाभारत का एग्जाम्पल लें तो जैसे उसमें भी यही हुआ था ना, अर्जुन के हाथ कांप गए थे जब सामने देखा, क्योंकि उसके अपने थे।
हाँ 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 हाँ
क्योंकि देखा जाए तो वहां पे भी अपनों से लड़ाई हो रही थी ना। प्रॉब्लम ये नहीं थी कि लड़ाई हो रही है, क्योंकि लड़ाई करना तो अर्जुन का काम था।
हाँ, अपनों से हो रही है, हाँ,
प्रॉब्लम ये थी कि सामने मेरे अपने हैं, तो यहां पर भी आपके अंदर ही खुद से लड़ाई होगी, ये तो और बड़ी लड़ाई हो गई ना।
खुद की, खुद की, हाँ हाँ,
तो बेसिकली महाभारत और कुछ नहीं है, अपनों की अपनों से लड़ाई है ना।
अपनों से, हाँ, राइट,
तो बेसिकली यहां पर भी प्रॉब्लम यही आने वाली है कि जैसे ही वो मोमेंट आएगा, आपके अंदर आपके ही एक पुराने वर्जन की, आपके अपने एक नए वर्जन से, या ये कह लो आपके अपने पास्ट वर्जन की, आपके अपने एक फ्यूचर वर्जन से एक बहुत बड़ी लड़ाई होगी।
अपनी लड़ाई होगी अपनों से, आपके नए वर्जन से लड़ाई होगी, लड़ाई होने वाली है, हाँ, एक्शन लेना है, हाँ हाँ, राइट, परफेक्ट, यस,
तो उस वक्त डरना नहीं है, एक्शन लेते रहना है, यानी छोटे-छोटे बेबी स्टेप्स लेते रहने हैं, तीर चलाते रहने हैं, राइट? हाँ, रुकना नहीं है, धनुष बाण को छोड़ना नहीं है, डटे रहना है मैदान पर,
हाँ। अगर आप फोर्थ स्टेज पे पहुंच भी गए तो भी यू हैव दैट कैपेसिटी और टेंडेंसी की to you fall back to one step one, step one वापस फिर एक चींटी भी है, चींटी भी अगर एक एग्जाम्पल लेते हैं, पुरानी कहावतें हैं कि चींटी दाना लेती है दीवार पे चढ़ रही है, वो एक स्टोरी है हिंदी में, चींटी दीवार पे चढ़ रही है, वो गिरेगी पर वो दाना लेके फिर ऊपर चढ़ जाएगी।
राइट? तो स्टेप वन, हाँ, फिर वापस से स्टेप फोर पे आना होगा, राइट?
तो हमें वहाँ पर कंसिस्टेंसी और सस्टेनेबिलिटी रखनी पड़ेगी कि हाँ ठीक है, अंडरस्टैंड करा, एक्सेप्ट करा, कॉन्फ्लिक्ट है, अब एक्शन में प्रॉब्लम आ रही है, अगेन एक्शन में भी प्रॉब्लम आएगी, हमें एक्सेप्ट करना है, ठीक है आएगी बट कोई बात नहीं,
वो एक्शन लेने के बाद भी आपको सक्सेस नहीं मिल रही है, यानी कि वो नहीं हो रहा है जो आप चाहते हो कि हो, उस डायरेक्शन में कुछ नहीं हो रहा है और उसको उल्टा हो रहा है, तो आपको समझना पड़ेगा, वापस से स्टेप वन पे आना पड़ेगा, and you need to understand the problem and the situation again, फिर वापस से उसको एक्सेप्ट करके अपनी नई स्ट्रैटेजी बना करके, अपने ब्लूप्रिंट को चेंज करके दोबारा से
नहीं हो रहा है, हाँ, the problem, yes, दोबारा से उस पर हाँ। हमारा पर्पस डिफाइंड होना चाहिए ना।
कोई एक्शन लेना पड़ेगा या अलग तरीके से एक्शन लेना पड़ेगा, राइट?
हाँ। पर्पस डिफाइंड होना चाहिए। एक ये अगर हमने पांच स्टेप्स करे हैं, जैसे हथेली है, ये पांच स्टेप्स है हमारे, तो ये जो हथेली है it is the purpose, purpose is the goal.
हाँ, right, जो इस पांचों को सपोर्ट दे रहा है।
हाँ, the goal that we want to achieve basically.
हम्म हम्म हम्म
अगर जिम है या जॉब है या कुछ भी है, cigarette addiction, that is our purpose.
Right.
तो उस पर्पस, वो पर्पस पहले तो डिफाइन होगा, तभी तो ये सारे स्टेप्स आगे आएंगे ना।
हम्म
तो purpose is not a step but it is the ultimate goal, centre point of the wheel.
is the centre point of a wheel, ये भी हम कह सकते हैं ना, क्योंकि जिसने उन सारे उसको जोड़ रखा है पूरे व्हील को, जो सेंटर पे जिसपे वो सारा बर्डन है, तो वो हो गया पर्पस।
Yes, yes, पूरे व्हील को जोड़ा हुआ है। राइट, राइट, पर्पस करने की वजह,
तो सेंट्रली हो गया पर्पस। पर्पस क्या है? उस काम को करने की वजह। वो वजह हमेशा याद रखनी है, क्योंकि जैसे ही आप एक्शन लोगे और वो कॉन्फ्लिक्ट होगा, फिर आप बेबी स्टेप लोगे तो हो सकता है कभी आपको सक्सेस भी मिलेगी, कभी फेलियर भी मिलेगा।
फेलियर भी मिलेगा।
फिर जैसे ही सक्सेस मिले तो that means you are in the right direction, तो आगे बढ़ जाना है, ज़्यादा वहाँ पे एक्साइटेड नहीं होना है।
हाँ, फेलियर भी मिले तो भी it is a right direction only, क्योंकि आपको कुछ ना कुछ लर्निंग मिलेगी
बट वहाँ पे एक और पॉइंट आएगा कि अगर सक्सेस मिले तब तो ठीक है, बट अगर फेलियर मिल रहा है तो यू नीड टू सी कि उसके पीछे वजह क्या है।
कि हाँ वजह क्या है, गलत हो।
हो सकता है आपका ब्लूप्रिंट ही गलत हो, हो सकता है आपका मैप गलत हो, आपकी डायरेक्शन गलत हो, तो वापस से प्रॉब्लम को समझना पड़ेगा, या हो सकता है जो आप कर रहे हो उसी को बदलना पड़ेगा।
हाँ, राइट, राइट, राइट,
चाहे कुछ भी हो रहा है, आप आगे बढ़ते चले जा रहे हो, यानी कि you are in love with this whole idea of experimenting in life.
Transformation
Transformation भी हम इसको बोल सकते हैं और इसको एक्सपेरिमेंटेशन भी बोल सकते हैं, क्योंकि अगेन ट्रांसफॉर्मेशन में प्रॉब्लम क्या है कि ट्रांसफॉर्मेशन का कोई एंड नहीं है।
एंड नहीं है,
कि अगर कोई ये समझता है कि अच्छा ये एक एंड आ जाएगा तो there is no end to it, वो चलता ही रहेगा। कभी भी ऐसा नहीं होगा कि ये कॉन्फ्लिक्ट खत्म हो जाएगा या ये इसमें से कोई भी ये स्टेप खत्म हो जाएगा।
ऑनगोइंग प्रोसेस है।
It's a never ending process.
हाँ, it's an ongoing process.
तो अगर कोई इसको इंजॉय करने लग जाए इस पूरी गेम को, तो हम कह सकते हैं कि yes that person has arrived in the sense कि अब वो आगे बढ़ता चला जा रहा है, लेकिन सक्सेस से भी उसको फर्क नहीं पड़ रहा है, फेलियर से भी नहीं पड़ रहा है।
Eternal peace मिल गया। हाँ, फेलियर से भी नहीं पड़,
उसके लिए मेन इंपॉर्टेंट गोल क्या है लाइफ का? To discover all the possibilities of life, not just one aspect of life but all the possibilities of life. तब हम कह सकते हैं that person is in love with the idea of experimentation.
Yes,
I think life का कोई भी एस्पेक्ट हो, अगर कोई भी इंसान पांच स्टेप्स को एक्चुअल में फॉलो करता है तो there is a strong possibility कि उसको बाहर से किसी एक्सटर्नल motivation की जरूरत नहीं पड़ेगी।
फर्क पड़ेगा।
हाँ, अंडरस्टैंडिंग की जरूरत पड़ेगी, नई लर्निंग की जरूरत पड़ेगी, नए पर्सपेक्टिव्स की जरूरत पड़ेगी, वो हर एक को पड़ती है।
बट हमने कुछ थियोरेटिकल नहीं डिस्कस करा है, we have discuss the practical possibilities of these steps.
राइट right. और अगर इन पांच स्टेप्स को कोई भी अपनी लाइफ में बारीकी से समझता है और फॉलो करता है, there is a strong possibility कि वो सेल्फ मोटिवेटेड रहेगा, और सिर्फ कुछ time के लिए नहीं, हमेशा के लिए।
रहेगा हमेशा के लिए।
तो आप लोग जो इस पॉडकास्ट को देख रहे हैं या सुन रहे हैं, अगर आप भी चाहते हैं कि मेरे आने वाले पॉडकास्ट में आप उसका पार्ट बनना चाहते हैं, तो आपको क्या करना है, हमको एक ईमेल भेजना है info at the rate Sandeep Maheshwari dot com पर। बस ये ईमेल भेजने से पहले एक बात समझनी बहुत ज़रूरी है कि अगर आप हमको ईमेल भेज रहे हैं अपने बिजनेस को प्रमोट करने के लिए, या मे बी आप कोई एक्टर है या एक्ट्रेस है अपनी फिल्म को प्रमोट करने के लिए, या अपनी कोई पॉलिटिकल पार्टी को प्रमोट करने के लिए, या अपनी कोई आइडियोलॉजी को प्रपोगेट करने के लिए, तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ आप ये ईमेल हमको मत भेजिए। लेकिन अगर आप हमको ईमेल भेज रहे हैं अपनी जो नॉलेज है, अपना जो एक्सपीरियंस है, अपनी जो एक्सपर्टीज़ है, उसको शेयर करने के लिए, तो यू आर मोस्ट वेलकम. आप प्लीज़ हमको ईमेल भेजिए और हमारी टीम आपको कॉन्टैक्ट करेगी। Wish you all the very best. Thank you so much and see you soon.